मैं कुएं के अंदर जा रहा हूं, अगर मैं बाहर आ पाऊं या ना आ पाऊं ये कुदरत का करिश्मा है। और ऐसे जीवों को बचाते हुए हमारे प्राण रहे ना रहे कुछ कह नहीं सकते।
कर बहुत कर दिया।
अचानक एक मुद्दा आता है मेरे सामने जहाँ पर किसी कोई अनजान व्यक्ति है, उसके घर पर सांप आ जाता है और वो जैसे केंचुली निकालता है तो उस समय में काफ़ी भूखा रहता है, तो वो भागता हुआ जाता है और कोई अनजान व्यक्ति है उसे मार देता है। तो साथियों काफ़ी कष्ट होता है मुझे देखकर ये चीज़। तो उसी के बाद मेरे दिल में एक भावना जगी कि नहीं, इन सांपों को हमेशा बचाया जाए, मारा ना जाए। तो उसके बाद मैंने ट्रेनिंग ली सर, और उसके बाद ये आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ और अभी तक मैं कार्य कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। तो दोस्तों हमारी टीम फाइनली गांव पोखरदा में पहुंच चुकी है और यहां पर हम एक snake को रेस्क्यू करने वाले हैं जो कि कुएं के अंदर है और काफ़ी तड़प रहा है और लगभग दो तीन दिन से इस कुएं के अंदर है। तो इन्होंने काफ़ी प्रयास किया इसे निकालने का, लेकिन इनका प्रयास जो है असफल रहा। तो तुरंत ही मुझे इन्फॉर्मेशन दी, तो फाइनली हम वहाँ उस कुएँ तक पहुँचने वाले हैं और वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। और नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका दोस्त prakash kachhawa फिर एक नई वीडियो के साथ आप सभी के बीच उपस्थित हूं। दोस्तों इस वक्त मौजूद हूं मैं गांव पोखरदा, जो कि तहसील मुख्यालय से लगभग आठ से नौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। और यहाँ पर इन भैया के खेत पर किसी सांप ने जो है जगह बनाई थी और वहाँ से वो भटकता हुआ सीधा एक कुएं के अंदर गिर गया है। उसे लगभग तीन दिन हो गए हैं और काफ़ी प्रयास किया इन्होंने निकालने का, लेकिन नाकामयाब रहे। तो जैसे ही इनको पता चला कि वाकई में snake rescue की एक टीम होती है, तो तुरंत ही मुझे सूचित किया और मैं इस वक्त यहाँ पर मौजूद हूँ। तो जिसके यहाँ पर आए मैं सबसे पहले परिचय करवाना चाहूँगा। तो क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम रंजीत है, रंजीत शिवलाल।
रंजीत। अच्छा, और किसके यहाँ आया था ये?
ये पोखरदा
पोखरदा नहीं है, जिसके कुएं पे आया ना ये सांप?
कुएं पे, ये हमारे कुएं पे आया था।
अच्छा, क्या नाम एक बार बताइए, क्या नाम है आपका?
हम्म ये रंजीत पिता शिवलाल के यहाँ कुएं पर सांप गिर गया है तीन दिन से।
जी सर। अच्छा, गांव कौन सा आपका?
हाँ, गांव पोखरदा, तहसील manasa पड़ता है, पोस्ट बाटखेड़ी है।
तहसील? ठीक है सर। तो साथियों अब हम सीधा चलेंगे एक सांप को रेस्क्यू करने के लिए और इन बेजुबानों को हमेशा बचाइए, मारने का बिल्कुल प्रयास न कीजिए। तो बाकी का नज़ारा वीडियो में एंड तक ज़रूर देखें और बने रहिए एंड तक। चलिए सर। तो गाइस इस सांप को बचाने के लिए हम ऐसी जंगल झाड़ियों से आए हैं, तो आगे का नज़ारा देखते रहिएगा आप लोग।
तो देख पा रहे हो कैसी जो अभी जो हम इस तरह से निकल रहे हैं सांप, क्योंकि अभी आगे हैं भैया रेस्क्यू वाले जो आगे जा रहे हैं और हमारी इनकी पूरी टीम।
तो फाइनली गाइस हम लोकेशन पे आ चुके हैं जहाँ पर सांप का रेस्क्यू होना है। अब देख पा रहे हो इसी कुएं के अंदर जो सांप है जो कि भाई आज रेस्क्यू करेंगे, और वही सामने बिल्कुल दिख रहा है वो वाला है।
वो बैठा हुआ है वो बिल्कुल। इसकी जो गहराई है अभी की तरफ मैं ये फर्मे गिन लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी एक हाथ का एक फर्मा होता है ना, एक हाथ में डेढ़ फीट समथिंग होता है, तो दस से बारह फीट, हाँ पंद्रह फीट साथियों, पंद्रह फीट गहराई है अभी कुएं की।
हम्म डेढ़ फीट हम्म दस से तो पंद्रह पंद्रह
और सांप जो है बिल्कुल बाहर की तरफ निकल रहा है, कभी पानी के अंदर है कभी बाहर है, लेकिन सेफ्टी के साथ हम बिल्कुल ही उसे बाहर निकालेंगे। तो नज़रें एंड तक जमाए रखिएगा साथियों अपनी। चलिए सर साथियों, अपनी नज़रें एंड तक ज़रूर जमाए रखिएगा। और मैं कुएं के अंदर जा रहा हूं, अगर मैं बाहर आ पाऊँ या ना आ पाऊँ ये कुदरत का करिश्मा है। और ऐसे जीवों को बचाते हुए हमारे प्राण रहे ना रहे कुछ कह नहीं सकते, और मैं सुरक्षित रहूँ ना रहूँ कुछ भी नहीं कह सकते साथियों। लेकिन ज़रा सी हमारी लापरवाही हमारे लिए महंगी पड़ सकती है। तो वीडियो में नज़रें एंड तक ज़रूर जमाए रखिएगा। तो आइए मेरे साथ सीधा चलते हैं अंदर की तरफ।
तो भैया जो अभी कुएं के अंदर जा रहे हैं तो पूरा बताएंगे कैसे क्या रेस्क्यू करते हैं। छड़ी साथ में ले जा रहे हैं भैया, तो बिल्कुल काफ़ी अच्छा आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा। आज एक नई स्टोरी कवर कर रहे हैं हम लोग। और वो देख पा रहे हो आप सांप बिल्कुल उनके पैरों के नीचे है, और वो बता रहे हैं कि इंडियन जो रहता है इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा ऐसा कुछ बता रहे हैं। तो देख पा रहे हैं बिल्कुल सांप के नज़दीक है वो।
हम्म my God.
छड़ी पकड़, छड़ी पकड़,
हम्म खूंखार बहुत खतरनाक
खतरनाक है।
तो देख पा रहे हो कितना ज़्यादा कम है नीचे पानी के अंदर गिर गया है।
और क्या है, खतरनाक है यार।
देख पा रहे हो उनके ऊपर फन करा था सांप ने। तो सांप जो भैया ने फाइनली उसका जो पूंछ पकड़ लिया है, तो पूरा सांप जो उनका पैर से लपेटा लपेटता हुआ देखने को मिल रहा है आपको। देख पा रहे हो कितना ज़्यादा दिक्कत कर रहा है अभी। तो भैया भी संघर्ष करते हुए सांप के साथ में, और धीरे धीरे करके सेफली उसको लेके आ रहे हैं।
जरूरी।
ध्यान रखते हैं भैया कहीं उसको चोट नहीं लग जाए, क्योंकि वो ऊपर आ रहा है, ये ध्यान रखते हैं।
ढक्कन ढक्कन खोल,
अभी भैया को नीचे वाले पैर पे तो पूरी तरह से बाइट मार रहा है वो, लेकिन भैया ने शूज पे रेस्क्यू मुझे ये सांप देखने को मिल रहा है,
हाथ दीजिए मारो।
हाथ पकड़ूं?
क्योंकि जो रेस्क्यू करते हैं हमारे वाला हो गया, इसमें भी इस तरह का एग्रेसिव सांप नहीं देखा
हाँ ये पकड़ लो।
तो फाइनली दोस्तों इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा को हमने जो है सुरक्षित बाहर निकाला है। और हमारी जरा सी मेहनत आपको पसंद आए तो एक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मैं इसे बाहर ले चलता हूँ।
तो भैया सांप को भी बाहर लेके आ गए हैं और बाहर आने के बाद तो सांप और ज़्यादा एक्टिविटी दिखा रहा, अपनी देख पा रहे हो पूरी तरीके से।
नहीं बनेगा तो टेम लगा तो वीडियो बना कर
अभी भैया के हाथ में सांप देख पा रहे हो,
वीडियो आ जाओ, वीडियो प्रकाश को आओ, टेंशन मतलब
लगे थोड़ी यूं कर लो यार, वीडियो में आ गई।
जो है वो बाइट मारने का कोशिश कर रहा है।
वीडियो में खाना जाओ।
इसे एक अच्छी सी जगह लें आप, थोड़ा कीचड़ है।
हम्म
स्पेक्टिकल कोबरा यानी कि भारतीय नाग या नागिन को हमने जो है फाइनली रेस्क्यू किया है। कुएं के अंदर से बिल्कुल ही सेफ्टी के साथ हमने जो है बाहर निकाल लिया है। दोस्तों इसे फाइनली रेस्क्यू किया और इसमें जो है न्यूरोटॉक्सिन नामक वेनम रहता है, जो कि इंसानों के लिए और जानवरों के लिए बहुत ही खतरनाक और घातक सिद्ध होता है, क्योंकि जब यह बाइट करता है किसी स्थान पर तो तीस सेकंड तक जकड़ कर रखता है और अपना जो सारा वेनम इंसान के शरीर के अंदर प्रवेश करता है। तत्पश्चात इंसान के जो है ब्रेन जो है डैमेज हो जाता है और उसकी जो है सांसें रुकना बंद हो जाती है धीरे धीरे, और साथियों उसकी पलकें झुकना बंद हो जाती है। और ऐसी परिस्थिति अगर आपको दिखाई दे तो आपको बिल्कुल वाकई इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा ने बाइट किया है और तुरंत आपको जो है जिला चिकित्सालय पहुंचना है और अपना जो है प्रॉपर तरीके से इलाज करवाना है। तो साथियों अभी की कंडीशन में देख सकते हैं आप लोग, और यह काफ़ी एग्रेसिव है क्योंकि इसे पता नहीं है कि हम इसे बचाने के लिए आए हैं या फिर मारने के लिए आए हैं। तो ऑफिशियली हम इसे बचाने के लिए आए हैं। दोस्तों ये काफ़ी ख़तरनाक है और काफ़ी क्रोधित है, काफ़ी गुस्से में है, ये देख सकते हैं आप लोग। और ऐसी परिस्थिति में सांप जब आपको दिखता है तब बाइट करता है तो आपको मौत की नींद बड़ी आसानी से सुला सकता है। और काफ़ी गुस्से में है, काफ़ी एग्रेसिव है साथियों। और इसके पीछे जो है एक स्पेक्टिकल यानी चश्मे जैसी आकृति बनी हुई है, उसे देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यह वाकई में इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा है। ये देख सकते हैं साथियों। हाँ एक दो मिनट बोलो मतलब चेक करते हैं और ले चलते हैं इसको इसके पर्यावरण में। और वीडियो देखकर जीवन में ऐसे सांपों को पकड़ने का बिल्कुल प्रयास नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपके प्राण बड़ी आसानी से चले जाएंगे।
तो फाइनली दोस्तों अब इसे जो है पैक करने का समय आ गया है और चलिए इसे पैक करते हैं और ले चलते हैं इसको इसके पर्यावरण में कहीं दूर रिलीज।
यहाँ पर हम जो है ऐसी स्टोरी कवर करते हैं, जैसे भैया का ये स्टोरी हो गया, ये एजुकेटेड भी है, उसके बाद भी जो इस तरह के जीवों को जो है कहीं ना कहीं बचा रहे हैं, उनको सेव कर रहे हैं, रेस्क्यू कर रहे हैं, ऐसी स्टोरी हम कवर करते हैं। इसके अलावा एक और स्टोरी मैं यहाँ कवर करने के लिए आया था, पर इसी तरह के जो कंटेंट हम डालते हैं और भैया का काम मुझे काफ़ी अच्छा लगा जो ये कर रहे हैं, मतलब इससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हम लोग जो सांपों को, जानवरों को, जीवों को मार देते हैं, तो जो भैया कर रहे हैं कहीं ना कहीं ये जो है तारीफ़ के लायक है। जो अभी आपने पूरा वीडियो अगर देखा होगा अंदर तो कितना ज़्यादा रिस्की है, कितना अग्रेसिव ये लग रहा था। तो मुझे भैया का काम बिल्कुल पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा। मतलब
ठीक है, ऐसा सांप है जो निशाचर प्रकृति का पाया जाता है और ये रात्रि के समय विचरण करना बहुत अधिक पसंद करता है। और इसके स्वादिष्ट भोजन की हम बात करें तो चूहा और मेंढक इसका सबसे स्वादिष्ट भोजन होता है और उसे ही खाकर ये अपना जीवन यापन करता है साथियों। और रात्रि के समय इनका चलने का सबसे मुख्य रीज़न है, रात्रि के समय इनको बहुत अधिक दिखाई देता है और इंसान जो है दिन के समय काफ़ी अच्छा देख लेते हैं और रात्रि के समय नहीं देख पाते हैं। और वहीं इन सांपों का एक उल्टा काम है, यह रात्रि के समय बहुत अधिक देखते हैं और दिन के समय इन्हें बहुत कम दिखाई देता है। इसीलिए हमें दिन में यह कहीं ना कहीं दिखे दिखाई देते हैं और रात्रि के समय बहुत अधिक चलना पसंद करते हैं। इसलिए ये एक भोजन की तलाश में भटकते हुए लोगों के घरों तक पहुंच जाते हैं और वहाँ पर खासकर महिलाएं जो रहती है साफ़ सफाई न रखते हुए इधर उधर हाथ डाल देती है और ऐसे में उन उनके साथ घटना घटित हो जाती है और सांप जो है बाइट कर लेता है। तो साथियों अब इसे मैं रिलीज़ करूँगा पर्यावरण में।
यार।
ये साथियों देख सकते हैं आप लोग, काफ़ी एग्रेसिव है और काफ़ी ख़तरनाक है। तो ये फाइनली दोस्तों हमने एक भारतीय नाग को रिलीज़ किया है पर्यावरण में, बिल्कुल ही सुरक्षित। नाश्ता और दोस्तों ना, नाश्ता मंगवाई थी इन्होंने, थोड़ी थोड़ी नाश्ता मिली है हमें। <laughs>